हाई फ्रेंड्स बीम इन्फो गाइड में आपका हार्दिक स्वागत है आज का टॉपिक इलेक्शन के बारे में कोपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी में जब इलेक्शन होता है तो सबसे पहले इस सवाल आता है कि इलेक्शन में कौन कैंडिडेचर नहीं कर सकता है अधर्वाइश दूसरी आप कहने जाए कि हूँ के कौन कमिटी मेंबर नहीं बन सकता दोफ्तों बहुत सारे सवाल थे इसलिए मैंने सोचा कि क्लियर कट आपको गाइड आने वाला हूँ और उसकी वज़े से आपके सारे डाउट क्लियर हो जाए ऐसे वीडियो शायद आपको डेटेल में कभी नहीं मिलेगा दोस्तों अगर आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और आपके दोस्तों के सारे शेय कमिटी मेंबर बनने के लाइक कौन-कौन नहीं है तो सारे मेंबर पहले तो कमिटी मेंबर बनने के लाइक है लेकिन कुछ ऐसे पॉइंट से जिसकी वज़े से वह कैंडिडेचर नहीं कर सकते और कमिटी मेंबर नहीं बन सकते सबसे पहला कि अगर जो कम जो फ्लैट या तो एपार्टमेंट है वो उसने लास्ट तीन महिने से उसने मेंटेनस पेमेंट नहीं किया है या तो दूसरे में आप ए समझो कि आपको डिफॉल्टर का नौटिस मिला है तो आप कैंडिडेचर नहीं कर सकते हैं मिन्स अगर आपको कोई जैन्यून रीजन है जिसकी वजह से आपने कमिटे को बता दिया है राइटिंग में आपने पर्मीशन ले लिया है तो ओके बढ़ आपने तीन महिने तक लधा था मेंटेनस पेमेंट नहीं किया है और आप डिफॉल्टर डिकलेर हो चुकी हो तो आप कैंडिडे नहीं हो सकते हो कमिटे मेंबबर बने के लाइक नहीं हो सबसे पहला जिसका नाम है और बेटा का नाम दूसरा है तो सबसे दूसरे को अगर करना है तो पहले जो में है सपोज कि हस्वंड का पहला नाम है तो वह अपनी वाइब को एनोसी देखे और कमीटी से पर्मीशन लेके वो उसको वो कुछ कारण सर्फ भार गया है या नहीं अवेलेबल है तो उसको एनोसी एप्रूल कराके उसको राइट दे सकते हैं और वो हस्वंड की जखा पर वाइब कर सकते हैं वह एक हो गया तीसरा कि अगर फ्यूच पास्ट में कोई पर्टिकुलर मेंबर को पता है कि ऐसे लोग जो मिस बियावियर करते हैं और जिसका रेकॉर्ड अच्छा नहीं है दूसरा केस में गिना जाए तो कोई क्रिमिनल रेकॉर्ड है तो ऐसे बंदे को कमीटी मेंबर्स नहीं बना जाए सकता तो एक एहम तीन चीज बहुत महत्वपुर्ण है जिसके लिए आपको ध्यान रखना है कि ऐसे कोई कम डिफॉल्टर या तो कोई क्रिमिनल रेकॉर्ड वाला ना आ जाए उसके बाद दोस्तों एक सबसे एहन सवाल है कि सबको पता होता है कि जो साथ में रहते हैं इसमें अगर कोई कोई कारण वस पहले कमीटी मेंबर में र दूसरा नहीं रखो तो अच्छा ऐसा बाई लॉस नहीं है लेकिन आप सब लोगों को पता है इसलिए फाइनली डिसीजन लेके आपको एक करना है और चौथा सबसे में रीजन की अगर एजी एम होता है हर साल और उसमें से लास्तीन एजी एम में विदाउट इंटिमेशन वो अंदर एजी एम में आया नहीं है उसकी प्रेजन नहीं है या तो उसकी प्रेजन के लिए उसने अग्लोलेजमेंट पहले से नहीं दिया है तो ऐसे कैंडिडेट को भी कमिटी मेंबर बनने के लायक नहीं है यह चार पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगे यह चार पॉ